Hello friends, आज हम बनाने जा रहे हैं रवे का डोसा। नाश्ते में रवे का डोसा खाने से हेल्थ इम्प्रूव होती है, स्किन, हेयर और मसल्स में सुधार होता है। हम ले रहे हैं एक कटोरी रवा, इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच दही और पानी। रवे को थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर घोलते रहेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी ही रखनी है। तीन चम्मच दही डालकर इसको अच्छे से फेंट लीजिए। इसमें हम कोई सोडा या इनो नहीं डाल रहे हैं, दही ही ये सब काम करेगा। दही पाचन में मदद करता है, इसमें अच्छे बैक्टीरिया होते हैं। अगर दही का उपयोग रवे के साथ किया जाए तो ये एक वरदान है। वज़न घटाने में मदद करता है और दिल के लिए अच्छा होता है। हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। ये देखिए हमारा लो कैलोरी बैटर बनकर तैयार है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही। इसमें अदरक और हरी मिर्च भी बारीक डाल सकते हैं। अब इस बैटर को रेस्ट करने के लिए पंद्रह मिनट रख देंगे क्योंकि रवा फूलता है। पंद्रह मिनट बाद ये बैटर थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए ये ऐसा हो जाएगा। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसकी कंसिस्टेंसी को सही करना है और थोड़ी फ्लोई कंसिस्टेंसी करनी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं। जैसा हम पकौड़ों का घोल बनाते हैं ना, उससे थोड़ी सी गाढ़ी। रवे में कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, वसा, protein, vitamin, vitamin A, B, riboflavin, folate, B nine, B twelve, C के अलावा मैग्नीशियम, फास्फोरस, कैल्शियम और आयरन भी होता है। हमारा बैटर बनकर तैयार है। गरम तवे पर एक चम्मच तेल में थोड़े से दाने राई के डालेंगे और जरा सा हींग डालेंगे और इस छौंक को हम इस बैटर में डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप खाली चटनी के साथ खाते हैं, सांभर साथ में नहीं बनाते हैं, तब भी ये बहुत टेस्टी लगेगा। आप इसको नॉन स्टिक पर भी बना सकते हैं, लेकिन लोहे के तवे पर भी किस तरह बनाने हैं ये मैं आपको बताती हूँ। लोहे के तवे पर दो बूंद आप तेल डालिए और उस पर थोड़ा सा पानी छिड़क दीजिए और इसको गीले कपड़े से पोंछ लीजिए। बस आपका लोहे का तवा बन गया नॉन स्टिक। अब इस पर मज़े से डोसे बनाइए, कुछ भी नहीं चिपकेगा। एक बार आजमा कर देखिए। घोल डालिए कटोरी से, आधी कटोरी घोल डालिए और कटोरी से ही घुमा दीजिए। बस आपका डोसा एकदम तैयार है। दो बूंद तेल चारों तरफ डालिए और इसको पलटिए। ये आसानी से पलटेगा क्योंकि हमने तवे को नॉन स्टिक जो बना दिया है। एकदम सुनहरी करारा डोसा बनकर चुटकियों में तैयार है। अगर आप चाहें तो ये घोल बनाकर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं और सुबह नाश्ते में आसानी से बना सकते हैं। दिन में कभी भी भूख लगने पर भी इसे बनाकर खाया जा सकता है। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हीमोग्लोबिन की कमी को पूरा करता है और एनीमिया नहीं होने देता। सूजी में ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है जो डायबिटीज़ के मरीजों के लिए अच्छा है। इसमें ना तो हमने सोडा डाला है ना इनो डाला है और ये बहुत ही करारे लाजवाब डोसे बनते हैं, चुटकियों में तैयार होते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।